नमस्कार, आप देख रहे हैं JJN News. मैं हूं आपके साथ मोहम्मद उवैस। मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh की चिट्ठी को लेकर महाराष्ट्र की राजनीति में बवाल मचा हुआ है। parambir singh की चिट्ठी में राज्य के गृहमंत्री अनिल देशमुख पर भ्रष्टाचार और सौ करोड़ रुपए की वसूली के जो गंभीर आरोप लगे हैं, उस पर एन सी पी प्रमुख शरद पवार ने सरकार का पक्ष रखा है। अब पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने देशमुख को लेकर बड़ा खुलासा किया है। देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि अनिल देशमुख होम क्वारंटाइन नहीं थे। एन सी पी चीफ शरद पवार को गलत जानकारी दी गई है। पुलिस विभाग के रिकॉर्ड के मुताबिक सत्रह फरवरी को देशमुख का शेड्यूल तीन बजे सह्याद्री गेस्ट हाउस में रहने का था। फडणवीस ने कहा कि अनिल देशमुख क्वारंटाइन नहीं थे, वो लोगों से मुलाकात कर रहे थे। फडणवीस ने कहा कि उनके पास एक चिट्ठी है जिसे लेकर वो जल्द ही दिल्ली में केंद्रीय गृह सचिव से मुलाकात करेंगे। पूर्व सी एम ने यह भी कहा कि वो दिल्ली में केंद्रीय सचिव से अपील करेंगे कि ट्रांसफर रैकेट की जांच सी बी आई से कराई जाए। उन्होंने कहा है कि देशमुख को लेकर शरद पवार की बातें हैरान करने वाली हैं, उनके दावे झूठे हैं। जब तक अनिल देशमुख का इस्तीफा और इस पूरे मामले की जांच नहीं होती तब तक बी जे पी का आंदोलन इसी तरह से जारी रहेगा। फडणवीस ने यह भी कहा है कि sachin vaze को लेकर रोजाना नए खुलासे हो रहे हैं। आपको बता दें कि parambir singh की सुप्रीम कोर्ट में याचिका के बाद महाराष्ट्र सरकार हरकत में आ गई है। खुद अनिल देशमुख एक्शन में है। ये भी जानकारी मिली है कि parambir singh के आरोपों की जांच के लिए महाराष्ट्र सरकार एक कमेटी बना सकती है। ये कमेटी अनिल देशमुख पर लगे आरोपों की जांच करेगी। दरअसल उद्धव सरकार नहीं चाहती कि मामला सी बी आई के हाथ में जाए, लिहाजा उद्धव सरकार ने अपने स्तर पर इसकी जांच कराना चाहती है। इस बीच खबर ये भी है कि आज बी जे पी नेता देवेंद्र फडणवीस एक बार फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस पर ठाकरे सरकार पर निशाना साधेंगे। आपको बता दें कि parambir singh ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को लिखे आठ पन्नों के एक पत्र में शनिवार को दावा किया था कि देशमुख चाहते थे कि पुलिस अधिकारी बार और होटलों से हर महीने सौ करोड़ रुपए की वसूली करे। उन्होंने आरोप लगाया था कि देशमुख ने मुंबई पुलिस के ए पी आई सचिव वाजे, sachin vaze को फरवरी के मध्य में आवास पर बुलाया था और उन्हें हर महीने सौ करोड़ रुपए की वसूली करने को कहा था। हालांकि देशमुख ने आरोपों से इनकार किया है। parambir singh के पत्र में ये आरोप भी लगाया गया था कि देशमुख ने मुंबई पुलिस के ए पी आई sachin vaze को मध्य फरवरी के आसपास अपने आधिकारिक आवास पर बुलाया था। पवार के आरोपों को लेकर अस्पताल में एक प्रमाण पत्र पढ़ते हुए उन्होंने कहा कि देशमुख कोरोना वायरस संक्रमण के चलते पाँच से पंद्रह फरवरी तक नागपुर के एक अस्पताल में भर्ती थे और उनके बाद पंद्रह से सत्ताईस फरवरी तक वो चिकित्सकों की निगरानी में थे।
एन सी पी प्रमुख शरद पवार ने कहा है कि सरकार के सभी रिकॉर्ड भी ये बताते हैं कि पूरे तीन हफ्ते तक वो मुंबई में नहीं थे, वो नागपुर में थे जो उनका गृहनगर है। यही कारण है कि इस स्थिति में इस्तीफे का सवाल ही पैदा नहीं होता है। वहीं भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस ने दावा किया है कि देशमुख ने पंद्रह फरवरी को संवाददाता सम्मेलन किया था, जो पवार के इस कथन के विरोधाभासी है। वो देशमुख और उस वक्त अस्पताल में नहीं थे। आपको बता दें कि sachin vaze इस वक्त एन आई ए की हिरासत में है, जो उद्योगपति मुकेश अंबानी के आवास एंटीलिया के पास एक संदिग्ध वाहन बरामद होने के मामले की जांच कर रही है। वाहन में जिलेटिन की छड़ें और धमकी भरा एक पत्र मिला था। वहीं विपक्ष लगातार महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगाने की बात कर रहा है। इस खास रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। आप बने रहिए JJN News के साथ। नमस्कार।